हेलो प्यारे दोस्तों, मैं हूँ Swapna Kade. आज आपके यहाँ पे डिस्कस करने आ रही हूँ एग्रीकल्चर रिलेटेड जो कुछ भी एडमिशन प्रोसेस है उस टर्निंग पॉइंट वाला एक कंसेप्ट। जो कंसेप्ट है आपको समझ में नहीं आया या फिर आपने मिस्टेक भी कर दी तो आपका जो गोल्डन अपॉर्चुनिटी बोल सकते हो या फिर आपका जो ड्रीम, तो ऐसा वाला चांस आप गवा सकते हो। इसलिए आपको क्या करना है, ये वीडियो में जो कुछ भी टर्म मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ वो ईच एंड एवरी टर्म आपको अच्छे से सुनना है और ये वीडियो एंड तक देखना है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं वो कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे कि आपको पता है जब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होता है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होता है, उसके बाद हमें ग्रीवेंस डाल सकते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आता है, प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आती है और उसके बाद मेरिट लिस्ट आती है, जो कि हम ऑप्शन फॉर्म भरने के बाद हमारा उस लिस्ट में नाम आ जाता है कि हमें ये ये कॉलेज अलॉट हुआ है। अलॉटमेंट के बाद हमने क्या केयर लेना चाहिए और क्या-क्या प्रिकॉशंस लेके आगे स्टेप्स फॉलो करना चाहिए वो देखते हैं, ठीक है। तो उसमें देखो हमें तीन ऑप्शन आ जाते हैं, कौन से कौन से। एक होता है freeze, सेकंड होता है float और थर्ड ऑप्शन रहता है रिफ्यूज। फर्स्टली हम पता चल देखते हैं इसका मीनिंग कि freeze auto freeze क्या होता है। देखो auto freeze मतलब क्या होता है, अगर हमने जो सीक्वेंस में दिया हुआ कॉलेज है वो अगर फर्स्ट नंबर वाला जो कॉलेज है अगर वो एडमिशन सिस्टम से हमें अलॉटमेंट में आता है फर्स्ट ही कॉलेज, तो वो क्या हो जाता है, तो ऑटो freeze हो जाता है। एक नंबर वाला कॉलेज मिल गया तो वो हो गया auto freeze. अगर जो कुछ भी कॉलेज मिला है मुझे और मुझे ठीक है लगता है कि हाँ उसी कॉलेज में I will continue my admission, तो वो रहेगा सेल्फ freeze, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ मीनिंग बता रही हूँ, बाद में हम एग्जाम्पल लेंगे। सो एग्जाम्पल से ज़्यादा क्लैरिटी आती है, इसलिए मैंने बोला कि एंड तक देखना मत भूलिए, ठीक है। float, float में क्या करते हैं, मुझे जो कॉलेज मिला है उसके ऊपर वाले कॉलेज के नंबर्स जो है ना वो मुझे ट्राई करना है, उसके लिए मुझे ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ता है float, तभी मुझे सेकेंड राउंड में एंट्री करके वो मिला हुआ सीट भी मैं रिजर्व रख सकती हूँ और अबव कॉलेजेस को ट्राई भी कर सकती हूँ, ठीक है। और रिफ्यूज, फर्स्ट राउंड में what ever college मुझे मिला है वो कॉलेज मुझे रिजर्व भी नहीं रखना है, ऊपर वाले कॉलेजेस को ट्राई भी नहीं करना है, तो वो क्या करेंगे वहाँ पे वो वाला सेल्फ freeze भी नहीं करेंगे और float भी नहीं करेंगे, वो डायरेक्टली रिफ्यूज करेंगे, ताकि वो नेक्स्ट राउंड में मतलब सेकेंड राउंड में वो फ्रेशली ट्राई कर सकते हैं वो ऑप्शन फॉर्म फिलअप करके। चलो स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल के साथ। वो एग्जाम्पल रहेगा, दो कॉलम में कर रही हूँ, एक रहेगा नंबर और सेकेंड वन रहेगा जो मैंने कॉलेज एक्सपेक्टेड लिस्ट में मतलब ऑप्शन फॉर्म में दिया था। तो ऐसे करके one two three four five examples लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे करके मैंने एग्जाम्पल पर्पस के लिए पांच ऑप्शंस लिए, उसमें मुझे मिला है X Z A B डी कॉलेज, ठीक है, मैंने ऐसे सीक्वेंस दिया था। उसके बाद जो मुझे लगता था मुझे मिलना चाहिए कॉलेज, वो मैंने एक नंबर पे दिया था और मुझे वही कॉलेज मिल गया, तो वो क्या हो जाए, देखो फर्स्ट नंबर पे मिला हुआ कॉलेज, तो वो क्या हो जाता है, तो ऑटो freeze हो जाता है, ठीक है, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग क्या है, देखो मुझे लगता था एक नंबर का चाहिए कॉलेज, पर मुझे जो मिला वो रहा फोर्थ वन कॉलेज। ऐसे होने पर अगर मुझे लगता है कि ठीक है फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं मिला तो भी चलेगा, मुझे फोर्थ कॉलेज चलेगा, तो ऐसे टाइम पे क्या हो जाएगा, वो सेल्फ freeze करना पड़ता है, मतलब खुद से वो freeze ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ता है, ठीक है। ये हो गया सेल्फ freeze. अब ये float ऑप्शन किस बारे में, float में क्या करेंगे देखो, ठीक है, अलॉटमेंट में मुझे कौन सा कॉलेज मिला तो fourth college, but I want to try for this above three, मतलब मुझे लगता है कि एक्स जेड ए ऐसे में कोई कॉलेज मिलता है तो बहुत अच्छा रहेगा, तो ऐसे टाइम पे मैं क्या करूँगी, float ऑप्शन सिलेक्ट करूँगी। मैं जब वो float ऑप्शन सिलेक्ट करूँगी तो मैं सेकेंड राउंड के लिए जाऊँगी। उस टाइम पे ये जो फोर्थ नंबर वाला कॉलेज है वो मेरा रिजर्व रहेगा, मतलब मुझे ये अबव कॉलेजेस नहीं मिले तो भी मैं ये फोर्थ वाले कॉलेज में एडमिशन कंफर्म कर सकती हूँ। और एक बात, अगर हम ऑटो freeze, सेल्फ, float कौन सा भी ऑप्शन सिलेक्ट करें, उसके बाद हमें हमारे जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो रिस्पेक्टिव कॉलेज में जाके वहाँ पे वेरीफाई करना होता है और सीट एक्सेप्टेंस फ़ी पे करनी पड़ती है, ठीक है। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट था। अब ये रिफ्यूज़ वाला पॉइंट क्या है, देखो मुझे चाहिए था एक नंबर वाला कॉलेज, मिला मुझे फोर्थ नंबर वाला कॉलेज, ठीक है। ऐसे टाइम में मुझे float भी नहीं करना है, मतलब सेकेंड राउंड में बाकी के ऑप्शन के साथ वैसे नहीं जाना है, मुझे वो एक्सेप्ट ही नहीं करना है, float भी नहीं करना है, freeze भी नहीं करना है। ऐसे टाइम में मैं वो सब जो मिला हुआ सीट है वो रिजेक्ट करूँगी और उस टाइम पे मुझे रिफ्यूज़ ऑप्शन सिलेक्ट करना पड़ेगा। और जब मैं सेकेंड राउंड के लिए अप्लाई करूँगी, at that time I can't apply, मतलब मुझे ये फोर्थ वाला कॉलेज जो फर्स्ट राउंड में मिला था वो मैं सेकेंड टाइम ट्राई नहीं कर सकती। होप सो आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा इसका इम्पोर्टेंस कितना है और क्यों हमें ये टर्म्स मालूम होना बहुत ज़रूरी है। Thank you all of you.